नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश। आज की वीडियो हम लोग देखने वाले हैं कि Gall Bladder Stone को ठीक करने के लिए, रिमूव करने के लिए, उसको डिसॉल्व करने के लिए क्या नेचुरल उपाय करना चाहते हैं। यदि आप कोई ट्रीटमेंट ले रहे हैं तब भी आप ये ले सकते हैं और कोई ट्रीटमेंट नहीं ले रहे हैं तब भी आप इसको ले सकते हैं। तो आपको बता दूं, जो Gall Bladder होता है वो हमारी बॉडी का एक विशेष अंग होता है जो अपने आप में कुछ नहीं बनाता है। सिर्फ वो क्या करता है, अपने में आके एक बाइल चीज को या बाइल जैसे सब्सटेंस को या बाइल जैसे लिक्विड को आके जमा करता है। और जब वो बाइल वहाँ के जमा होता है, ये जो बाइल है लीवर से बनता है। ये जो बाइल है ये आपके Gall Bladder में आके या पित्ताशय में आके जमा होता है और वहाँ पर जमा होने के बाद जब उसकी आवश्यकता होती है तो वो आंतों में उसको छोड़ देता है, क्योंकि आंतों में जाकर वो विशेष काम करता है बाइल। ये जो बाइल है ये बहुत सारे पदार्थ से मिलकर बना होता है। इसमें बाइल साल्ट होते हैं, बाइल पिगमेंट होते हैं और उसमें कोलेस्ट्रॉल होता है, बहुत खासकर याद रखें। और ये तीनों मिले होते हैं और जो इसमें कोलेस्ट्रॉल होता है बाइल में वो लिक्विड फॉर्म में होता है, ठीक। लेकिन इन इसको इसमें जो कोलेस्ट्रॉल जो लिक्विड फॉर्म में है, इस कोलेस्ट्रॉल को लिक्विड फॉर्म में रखने के लिए उसकी जो बनावट है वो प्रॉपर नॉर्मल होना चाहिए। यदि उसकी जो बाइल की बनावट बिल्कुल नॉर्मल होगी, यदि हमारा लीवर अच्छी बनावट, अच्छी कंपोजिशन वाला बाइल बनाएगा तो ऑटोमेटिकली जो उसका कोलेस्ट्रॉल है वो लिक्विड फॉर्म में होगा। लेकिन जैसी उसकी जो बनावट है वो खराब हो जाती है, डिस्टर्ब हो जाती है, तो ऑटोमेटिकली उसके अंदर का जो कोलेस्ट्रॉल है जो लिक्विड फॉर्म में था वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा तो जब वो सॉलिड हो जाएगा तो वो आपकी पित्ताशय में, Gall Bladder में जाकर Stone पैदा कर देगा। तो इसका ये मतलब है कि आपके पित्ताशय में या जो Gall Bladder में जो Stone होता है वो सबसे कॉमन होता है कौन सा वाला, कोलेस्ट्रॉल वाला होता है। यदि कोलेस्ट्रॉल ही क्या होता है वहां पर Stone कॉमनली प्रोड्यूस करता है, क्योंकि जो बाइल है वो कोलेस्ट्रॉल ही बना होता है, ठीक। तो कुल मिला के कॉन्सेप्ट ये है कि जो आपके पित्ताशय में Stone है, पथरी है, वो कोलेस्ट्रॉल वाली है। और वो कोलेस्ट्रॉल का का है, बाइल का ही है, क्योंकि जो हमेशा नॉर्मल कंडीशन में भी कोलेस्ट्रॉल होता है बाइल में, और जब Stone हो गया तब भी होता है। नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, वो लिक्विड फॉर्म में होता है, अभी Stone हो गया है तो वो काय में कन्वर्ट हो गया है, सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है, सॉलिड फॉर्म में बन रहा है और जो Stone बना रहा है। तो कॉन्सेप्ट ये है कि हमें क्या करना है, अगेन बाइल के जो कंपोजिशन है उसको नॉर्मल करके लाना है। यदि कंपोजिशन नॉर्मल हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली जो Gall Bladder है वो, वो क्या हो जाएगा, अगेन जो कोलेस्ट्रॉल है उसका Stone जो अगेन लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसके लिए आपको Gall Bladder Stone रिमूव करने की बात नहीं करनी, आपको जो बाइल जो बन रहा है उसको आपको ठीक करना होगा। बाइल ठीक हो गया मतलब लीवर से बन रहा है तो लीवर ठीक हो गया तो बाइल ठीक हो गया, और बाइल की कंपोजिशन ठीक हो गई तो ऑटोमेटिकली जो सॉलिड कोलेस्ट्रॉल है अगेन लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा और आपको Stone गायब हो जाएगा। तो इसके लिए करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले आपको बता दूं, इसके यदि किसी को Gall Bladder Stone है और लंबे समय से है, क्योंकि Gall Bladder Stone जब भी होता है तो बहुत सीवियर पेन होता है। पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है, बहुत सीवियर पेन होता है, डॉक्टर बोलता है सर्जरी करनी पड़ेगी। कई बार Stone पड़ा रहता है, साइलेंटली पड़ा होता है, शांत पड़ा होता है, कुछ नहीं होता है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी दर्द आता है, कभी नहीं आता है, ऐसा डल पेन बना रहता है। कोई भी कंडीशन हो, यदि पेशेंट सर्जरी नहीं कराना चाहता है, वो चाहता है कि पहले हम कोशिश करें कि हम कोई दवा से या डाइट के द्वारा उसको ठीक करना चाहते हैं, तो डाइट को आपको ये फॉलो करना है। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, आपको चुकंदर, रोजाना चुकंदर आपको खाना है, सलाद के रूप में खा लीजिए या दवाई के रूप में आप खा लीजिए, डेली आपको चुकंदर खाना है, क्योंकि जो चुकंदर होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बाइल की कंपोजिशन को नॉर्मलाइज करने के लिए। बाइल की कंपोजिशन को नॉर्मल बनाने के लिए आपको चुकंदर खाना है। सुबह शाम सलाद में आप चुकंदर खाइए, जो आपके शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होगा, ठीक है। चुकंदर खाइए लगातार तीन चार महीने छः महीने लगातार खाना है, तब आपको रिजल्ट मिलेगा। दूसरा आपको करना है फूल गोभी या पत्ता गोभी। फूल गोभी भी आप सब्जी के रूप में खा सकते हैं, पत्ता गोभी सब्जी के रूप में खा सकते हैं, या फूल गोभी पत्ता गोभी का आपको सूप बना के पी सकते हैं, क्योंकि फूल गोभी पत्ता गोभी में ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो बाइल की कंपोजिशन को मेंटेन करते हैं और बाइल को हेल्दी बनाते हैं, ताकि जो आपका कोलेस्ट्रॉल वाला जो Stone है वो घुल जाए। तो फूल गोभी और पत्ता गोभी आपको लेना चाहिए, बहुत ही इफेक्टिव आपको रहता है। सूप बना के ले लें, सब्जी बना के ले लें, सलाद के रूप में ले लें, जैसा आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। फूल गोभी, पत्ता गोभी और ब्रोकली भी इसमें आप ले सकते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं, आपको रोजाना एक गिलास नींबू पानी पीना है। एक गिलास नींबू पानी मतलब पूरा एक नींबू ले लीजिए, नींबू को निचोड़ लीजिए और उसमें स्वाद के अनुसार अपना थोड़ा सा शक्कर डाल दीजिए, चुटकी भर शक्कर डालिए स्वाद के अनुसार, और उसे रोजाना पीना है। ऐसा नहीं कि सुबह उठते साथ नींबू पानी पीना है, नींबू पानी आप कभी भी पी सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है सुबह सुबह नहीं पीना चाहिए, बल्कि मैं तो कहूँगा दिन में कभी भी आप पी लीजिए। जैसे आप चाय पीते हैं वैसे ही आफ्टरनून में तीन चार बजे के बीच में आप उसको पीना चाहिए, ठीक है। और रोजाना आपको एक गिलास नींबू पानी पीना है। रोजाना एक गिलास नींबू पानी आप पीते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं आपके लीवर फंक्शन को चेंज करता है और साथ में बाइल की कंपोजिशन को चेंज करता है। तो ये आप करते हैं, रोजाना आपको चुकंदर खाना है, रोजाना आपको फूल गोभी, पत्ता गोभी या ब्रोकली का आप जैसा भी आप सलाद के रूप में या उसको सूप बना के पीना चाहते हैं, और रोजाना एक गिलास आपको नींबू पीना है, नींबू पानी लेना है। ये तीनों चीज़ें आप रेगुलर करते हैं तो मेरे कई पेशेंट जो हैं वो सिर्फ डाइट के द्वारा ही ठीक हो गए। इसको आप रेगुलर फॉलो करिए, रेगुलर इसको आप यूज़ करिए, तो आप देखिए तीन से छः महीने, तो टाइम तो लगेगा, ऐसा नहीं कि आपको मैंने दिया बोला करे और आपको एक महीने में Stone चला जाए, बिल्कुल नहीं जाएगा, टाइम लगेगा, तीन महीने छः महीने एक साल भी लग सकता है। आप इसको बस फॉलो करते रहिए और हर तीन छः महीने की वजह से सोनोग्राफी करा के देखते रहिए, बिल्कुल आपको रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, तो इस डाइट को फॉलो करिए और अपने गॉल ब्लैडर को नेचुरली ठीक करिए। कोई भी ट्रीटमेंट ले रहे हैं आप, लेते रहिए, साथ में इस डाइट को भी फॉलो कर लीजिए, बस फिर देखिए आप चमत्कार कैसे होता है। दर्द भी कम होगा, वहाँ की सूजन भी कम होगी और साथ में आपका जो कोलेस्ट्रॉल वाला स्टोन है वो भी क्या हो जाएगा, घुल जाएगा। ठीक, यदि आप कोई क्वेश्चन तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, इस पर वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।